जीवन में समस्याओं का दौर खत्म होना चाहिए। अब हमें सत्य का ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। दुख, दर्द और गमों से छुटकारा मिलना चाहिए। अब हमें खुशियां ही खुशियां और जीवन में शांति मिलनी चाहिए। हमारे कार्यक्रम से प्यार है तो अभी सब्सक्राइब करना चाहिए। मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी प्यारे प्रबुद्ध नवीन दर्शकों, हम क्या चाहते थे कि हमारे से बेहतर हमारे बच्चों की परवरिश हो, बड़े होकर गुंडे मवाली बन जाएं, बात अलग है, लेकिन आजकल के बच्चे कैसे गुंडे मवाली बन रहे हैं? क्या हमारे कहीं परवरिश में तो कमी नहीं है? आज बच्चों के अंदर पेशेंस बिल्कुल भी नहीं है। बच्चों के अंदर इतना गुस्सा व्याप्त है कि हम आए दिन देखते हैं चक्कूबाजी की घटनाएं। अभी एक प्रिंसिपल को गोली मार दी। अब बताइए, ऐसी बहुत सारी घटनाएं तो टेलीविजन पर आ रही है, लेकिन ऐसी सैकड़ों घटनाएं जो टेलीविजन तो छोड़िए लोकल अखबार में भी नहीं आ पाती है, उसे दबा दिया जाता है। बहुत सारी ऐसी चीजें भी है। इतना ज्यादा आक्रोश आज की तारीख में है कि दस रुपए छोटी छोटी चीजों पर मर्डर हो जाते हैं। कारण क्या है? कहीं हमारी परवरिश, हमारी देखरेख, या फिर हम खुद पति पत्नी माँ बाप लड़ाई झगड़े करते हैं और वो बच्चे लड़ाई झगड़ा देख रहे हैं। हम अपने घरों में इस प्रकार का हथियार रखते हैं जो बच्चे देखते हैं उनसे वो बच्चे सीखकर एक दूसरे के प्रति आक्रोश का व्यवहार है। ऐसा ही एक वाकया मेरे सामने आया है। हम अमेरिका में भी घटनाएं सुनते हैं। अमेरिका में वेपन लेना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान काम है। और उसमें कोई सरफिरा आदमी हो जो अपनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की वजह से डिप्रेशन में हो, उसे लड़कियों से नफरत हो जाए और वो लड़कियों के स्कूल में जाकर सबको मार दे, ऐसा भी हुआ है। ऐसा ही एक वाकया मेरे सामने आया है। तकरीबन 12 साल और 4 महीने का एक बच्चा है जो कि एट्थ क्लास में पढ़ रहा है। उसकी एक मामूली नोक-झोंक अपने दोस्त से होती है। वो दोनों की जाति अलग-अलग है। अब जाति अलग-अलग होने की कैसे बचपन में पता लगता है? हम तो छोटे थे, हमें पता ही नहीं था हिंदू क्या, मुस्लिम क्या है, जाति क्या है, ये सब कुछ नहीं पता था। लेकिन बड़े हुए तो हमारे मन में ये डाला गया कि ये छोटी जाति, बड़ी जाति, ये हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये डालने की कोशिश की गई की गई। लेकिन इस बच्चे के भी मन में ये घर वालों की वजह से बातें घर कर गई थी और एक दूसरे की माँ और पिताजी पर जो गाली गलौज शुरू हुई, उससे उस बच्चे को लगा कि ये मेरा दोस्त गलत है। हालांकि गलती सामने वाले की थी, लेकिन जिस लड़के की आज मैं बात कर रहा हूं वो कहीं से घर एक चाकू लेकर आता है और अगले दिन चाय की दुकान पर जैसे वो बच्चा पहुंचता है, क्योंकि दोनों स्कूल से घर जाते थे, और चार पांच उसके पेट में और पैरों में चाकू के वार कर देता है।
बच्चा तो ठीक है, जिसको चाकू लगे वो भी ठीक है, लेकिन ये जुवेनाइल कोर्ट में पेश होता है और वहां से बाल सुधार गृह में पहुंच जाता है। अब ये छूट भी जाएगा, बाल सुधार गृह में कुछ टाइम रह भी जाएंगे, पुलिस केस भी हो जाएगा, फिर धीरे धीरे इसको माफ भी कर दिया जाएगा, ये सारी चीज हो जाएगी। लेकिन बचपन में जो उसके बात घर कर गई, बड़ा होकर हो सकता है ये प्रोफेशनल कल्लू जेल में गया और कालिया बनकर बाहर आया, पिक्चर हम सबने देखी है। कहीं ऐसा ना हो कि ये बचपन में इतना शातिर बच्चा और आने वाले टाइम में कोई बड़ा गुंडा मवाली ना बन जाए। ऐसे सैकड़ों लोग डॉन बने हुए हैं। तो आइए इस बच्चे की जन्म कुंडलिका का विश्लेषण करते हैं। पिता तो फिर भी इनके ठीक है, जो मानते हैं कि चलो गलती हो गई बच्चे से, लेकिन मां उसके उसका क्या होगा, जो रात और दिन यही सोच सोच के परेशान हो रखी है। यहां तो बेटा होता है जब खुशी होती है कि हमारा एक बेटा हुआ है। अगर ऐसे बेटे होते हैं तो लोगों को बेटा होने पर भी विश्वास उठ जाएगा। और ज्यादातर गलतियां बेटे ज्यादा करते हैं, लड़कियां बेटियां कम करती है। अब हम इस कुंडली का विश्लेषण करते हैं और जानते हैं कि बचपन में बना हुआ ये गुंडा क्या बाद में बड़ा होकर कोई बड़ा नाम करने वाला है या ये ठीक ठाक अपनी जिंदगी जी लेगा। आइए इन्हीं सारे प्रश्नों के जवाब इस कुंडली में ढूंढते हैं। वृषभ लगन की यह कुंडली इस वक्त आपके सामने है। दो नंबर का लग्न है, लग्नेश और सिक्स हाउस जहां सात नंबर लिखे दो और सात, वृषभ और तुला राशि के लॉर्ड बनते हैं शुक्र। वो शुक्र सेवंथ हाउस में विराजित है। बहुत सुंदर राजयोग। लग्नेश का सेवंथ हाउस में जाना अपने आप ही बहुत अच्छा माना जाता है। और सेवंथ व ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड बनते हैं मंगल। आठ और एक नंबर के लॉर्ड मंगल बनते हैं। मंगल का ट्वेल्थ हाउस में जाकर बैठना, जितने भी लोगों ने दुनिया में कोर्ट कचहरी मुकदमे देखे हैं, गुस्से में आकर किसी का मर्डर किया है। अब मर्डर तो हजारों लोगों ने किए हैं और उनको परमवीर चक्र भी मिला है। एक मर्डर करता है और जेल में जाता है, और एक जो फौज में बैठा हुआ व्यक्ति है वो दुश्मन पर गोली मारता है और उसे अवार्ड मिल जाता है। कारण क्या है? मर्डर तो दोनों ही कर रहे हैं। यहां पर मंगल आक्रोश का कारण बनता है, मंगल ही किसी प्रकार के दहशत का कारण बनता है, मंगल ही यहां पर इंसान को वहशी भी बना देता है। ट्वेल्थ हाउस का मंगल। ऐसे लोगों को गुस्सा बड़ा जल्दी आता है और गुस्से में कोई ऐसे काम हो चुके हैं कि जिंदगी फिर जिंदगी भर हमें पछताना पड़ता है कि हमें क्या गलती की है। या मंगल की सातवीं और आठवीं दृष्टि सिक्स और सेवंथ हाउस पर है, ये वीक पॉइंट बनता है। आगे बढ़ते हैं, एट्थ हाउस जो कि हमारे खुद के कॉमन सेंस का होता है। हम क्या जिंदगी में काम करें, जैसे एक रोड से आप जा रहे हैं, वहां एक तरफ आपको गुरुद्वारा दिखता है, मंदिर या मस्जिद दिख रही है, दूसरी तरफ आपको शराब की दुकान दिख रही है, और एक रास्ता आपके स्कूल की तरफ जाता है। कुछ लोग मंदिर मस्जिद या गुरुद्वारे में मत्था टेक कर जाते हैं और कुछ लोग शराब की बोतल लेकर स्कूल में बंक मारने चले जाते हैं। ये आपका कॉमन सेंस बताता है कि आपको क्या करना है। तो एट्थ हाउस या नौ नंबर लिखे हुए इसके लॉर्ड बनते हैं देवताओं के गुरु बृहस्पति। वो बृहस्पति खुद सिक्स हाउस में चले गए और अपने शत्रु के घर में, यानी मन और मस्तिष्क और कॉमन सेंस का रोग हो चुका है। आपको समझ में नहीं आ रहा है कि मैंने अपनी जिंदगी में क्या कर दिया है।
अभी वो मर्डर आपने सुना था कि स्कूल की छुट्टी कैसे नहीं होगी जब तक तू नहीं मरेगा, तो वो लड़की का आपने वाकया सुना ही है। गुरु की सातवीं दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर है मंगल पर। ये एक सुंदर राजयोग है, जिस वजह से बच्चे को अगर सही ढंग से परवरिश मिले तो सुधारा भी जा सकता है। शनि की दसवीं दृष्टि भी ट्वेल्थ हाउस पर है, जिस वजह से इसको बचपन में ही कोर्ट कचहरी, मुकदमा, पुलिस केस, थाना, जेल और अपमान सहना पड़ा, क्योंकि थर्ड हाउस पर शनि है, वो शनि की ट्वेल्थ हाउस पर मंगल पर दृष्टि है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट यह है कि मंगल की भी चौथी दृष्टि शनि पर है। यह शनि मंगल का दृष्टि संबंध घातक कहलाता है। आगे बढ़ते हैं। सेकंड हाउस व फिफ्थ हाउस के लॉर्ड बुध, जहां पर तीन नंबर लिखे हुए हैं और जहां छह नंबर लिखे हुए हैं, मिथुन और कन्या राशि के लॉर्ड बनते हैं बुध। वो बुध यहां पर स्वग्रही विराजमान है। फिफ्थ हाउस में सूर्य बुध का budhaditya yoga और साथ में बुध का उच्च राशि, मूल त्रिकोण राशि और स्वग्रही होना। ढंग से अगर परवरिश की जाए इस बच्चे की तो ये बहुत इंटेलिजेंट लड़का है, आधे घंटे की चीज पांच मिनट समझ में आ जाती है। और जो शनि मंगल का मैंने दृष्टि संबंध बनाया है या बताया है, उस हिसाब से ऐसे लोग टेक्नोलॉजी और या मेडिकल फील्ड में जाते हैं, स्पेशली टेक्नोलॉजी। तो मैं चाहता हूं कि आप इसे टेक्नोलॉजी फील्ड में भेजें और बाद में मास्टर भी करेगा ये बच्चा, जिसके योग इसकी कुंडली में ज़्यादा है। लेकिन पढ़ाई में इस वक्त इसके ब्रेक लग चुका है, कॉलेज स्कूल से इसको हटा दिया गया है, दूसरी स्कूल का लेना भी बड़ा मुश्किल काम है। सब लोग इसे डरेंगे, एक अलग निगाह से डरेंगे, निगाह से देखेंगे, क्योंकि सूर्य केतु का ग्रहण दोष और सूर्य चंद्रमा का अमावस का दोष और चंद्र केतु का ग्रहण दोष, ये सारे दोष पढ़ाई के घर में हैं। तो 2018 इसके लिए बिल्कुल ही बेकार जाने वाला है। यहां पर इंपॉर्टेंट ये है कि गुरु की नवमी दृष्टि सेकंड हाउस पर होने से एक प्रकार से धेनु योग बनता है, जिस वजह से ये बच्चा अपने पैरों पर खड़ा होकर पढ़ाई लिखाई करके अच्छे खासे मुकाम पर पहुंच जाएगा। लेकिन इस वक्त इस बच्चे को शनि की ढैया चल रही है, जिस पर हम आगे बात करेंगे। वृषभ लगन के लिए योग कारक ग्रह बनता शनि, क्योंकि जहां पर दो केंद्र हैं, जहां पर नाइन्थ हाउस और टेंथ हाउस, दस और ग्यारह, इन दोनों के लॉर्ड शनि बनते हैं। और वृषभ लगन बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो थर्ड हाउस में विराजमान है। ये भी एक प्लस पॉइंट है कि ये बच्चा को अगर सही ढंग से परवरिश और गाइडेंस मिल जाए तो ये बहुत अच्छे बहुत अच्छे काम कर सकता है। वर्तमान में चल रही है मंगल की दशा में, मंगल में राहु की अंतर, जो कि 24 सितंबर 2018 तक। मैंने कई बार कहा है कि राहु और मंगल का कॉम्बिनेशन कंजंक्शन इंसान को बर्बाद करने का भी काम करता है। ऐसे ही लोग कोर्ट कचहरी, मुकदमा, पुलिस केस, थाना, जेल, अपमान, ये सब इसको मिल चुका है। और वर्तमान में इसको 2020 तक है, 24 जनवरी तक शनि की ढैया भी रहेगी। इसी वजह से 26 जनवरी 2017 से जब से इसको शनि लगा है, हम अपने बच्चों के अगर कुंडली बचपन में देख लें तो पता लग जाएगा साढ़े सात कब लग रही, ढैया कब लग रही, अच्छी दशा कौन सी है, बुरी दशा कब आ रही है, तो उसका निवारण पहले से ही कर लिया जाए तो मजा आ सकता है। लेकिन हमने ऐसा कुछ किया नहीं है, क्योंकि हमें लेट जगने की आदत है। बरसात में छाता भीगने के बाद याद आता है और जब पोलियो हो जाता है तब हमें पोलियो ड्रॉप या पोलियो का स्टेशन याद आता है। कुछ पॉइंट मैं चाहता हूं कि नवमांश कुंडली का आप समझ लें, जिससे और स्थिति को क्लियर हम कर सकते हैं।
यह आपकी कुंडली में एक नंबर की नवमांश कुंडली बनती है। ट्वेल्थ हाउस जो कि नाश का है, उसके लॉर्ड बनते हैं देवताओं के गुरु बृहस्पति। वो बृहस्पति सेवंथ हाउस में जरूर विराजमान है, लेकिन अपने ही घर से षडाष्टक दोष। मंगल की चौथी दृष्टि जो है वो ट्वेल्थ हाउस पर और केतु की सातवीं, माफ करेगा, केतु की पांचवी दृष्टि सेवंथ हाउस पर, यानी बृहस्पति के घर को भी डैमेज कर दिया और बृहस्पति को भी डैमेज कर दिया। यहाँ सिक्स हाउस जो दुश्मनी का होता है, इसके लॉर्ड बनते हैं बुध, वो फिफ्थ हाउस में चले गए हैं। यहां पर यह प्लस पॉइंट है कि फिफ्थ हाउस में जाना है, लेकिन दुश्मन, आपने एक लड़के को जबरदस्ती जाति की वजह से दुश्मन बना दिया और गाली गलौज शुरू की। अगले की गालियां जब आपने सुनी तब आपको गुस्सा आया और आपने उसको चाकू मार दिया। अब आप जिस माता पिता के लिए आप लड़ रहे थे, आज वो माता पिता दुखी हैं आपकी वजह से। यहां पर राहु की नौवीं और शनि की दसवीं दृष्टि फिफ्थ हाउस पर, जिस वजह से पढ़ाई में ब्रेक लगता ही है। एट्थ हाउस जो कॉमन सेंस का होता है, इसके लॉर्ड बनते हैं यहां पर बृहस्पति, माफ करेगा, मंगल बनते हैं। मंगल नाइन्थ हाउस पर भाग्य भाव में, लेकिन राहु मंगल का अंगारक दोष और केतु की सातवीं दृष्टि नाइन्थ हाउस पर है, जिस वजह से इसको जेल जाना पड़ा। तो ये सारे कॉम्बिनेशन ये आपको एक प्रकार से परेशान करे। इसमें सबसे बड़ा जो वीक पॉइंट नवमांश में बनता है वो फोर्थ हाउस के लॉर्ड, जो मन और मस्तिष्क के लॉर्ड चंद्रमा बनते हैं, वो इलेवंथ हाउस में विराजमान है, ना साथ में कोई, ना आगे ना पीछे कोई। ये केमद्रुम दोष मन और मस्तिष्क को खराब कर देता है। चक्कू मारते हैं इससे पहले इसको पता नहीं था कि मैं ये क्या काम करने जा रहा हूं, और वो मर जाता बच्चा तो क्या होता, सोचिए। तो बच्चों के व्यवहार में कुछ भी परिवर्तन आप लोगों को जरूर सोच करने, सोच कर रखने चाहिए। हम हमेशा बेटियों को जरूर कहते हैं कहाँ जा रही हो, टाइम पर आना, फोन लेकर जाओ, फोन करना टाइम पर। ये बंदिशें हम बच्चों पर क्यों नहीं लगाते हैं? मैं इस पर विश्वास नहीं रखता हूं कि हम बंदिशें लगाएं, स्वतंत्रता देनी चाहिए, लेकिन ऐसी स्वतंत्रता हमें बच्चों को गाइड करना चाहिए, प्रॉपर दोस्ती सिखानी चाहिए, ना कि दुश्मनी। और सिखाना यह चाहिए कि दुश्मनी को भी हम दोस्ती में कैसे तब्दील कर लें। इसलिए प्रॉपर टाइप से काउंसलिंग बच्चों की करवानी चाहिए। स्कूलों के अंदर भी ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए कि उनको मोटिवेट करना, उनकी काउंसलिंग होनी चाहिए, उनको एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव सिखाना चाहिए। लेकिन आजकल तो पैसा कमाने वाले सारे स्कूलों को ये सब संस्कार सुनने में अच्छे नहीं लगते हैं। आप सब लोग अपने अपने बच्चों की परवरिश पर कृपया ध्यान दीजिएगा, कहीं ऐसी हरकत हमारे घर में ना हो जाए। कुछ उपाय बता रहा हूं उन माता पिता के लिए जो कि इस 2018 में आपको सिर्फ ध्यान देना है। 2019 के बाद स्थिति वापस क्लियर हो जाएगी और ये जल्दी ही बच्चा जेल से निकल जाएगा। सबसे पहले तो माता पिता दोनों ही मां बगलामुखी की साधना संपन्न करें और विशेष बगला, मां बगलामुखी कवच बच्चे को गले में धारण कराइए। अंगारक दोष और केमद्रुम दोष के निश्चित रूप से तत्काल साधना करवाई जाए और साल में तीन बार रुद्राभिषेक करवाना है, श्रावण मास, महाशिवरात्रि और बच्चे के जन्मदिन पर। और घर में पारस शिवलिंग रखकर रोजाना माँ अगर अभिषेक करती है तो भी इसको लाभ मिल सकता है। और सफेद चीजों का जितना दान किया जाए इस बच्चे के हाथों से उतना अच्छा रहेगा। तो यह था इनकी जन्म कुंडली का विश्लेषण। अगर आप ऐसी या किसी और प्रकार की तकलीफ से गुजर रहे हैं, मैं करूंगा आपकी समस्याओं का समाधान।
आप हमारे बाकी वीडियोस को यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं और सब्सक्राइब का एक बटन आपको आने वाले बहुत सारे वीडियोस की जानकारी समय पर देगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी को यही विराम देने के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार। जन्म कुंडली का निर्माण हम सब के जिंदगी में खुशियों की एक चाबी है। हम सब जन्म कुंडली बनाते तो जरूर हैं, लेकिन उसे हमें देखना नहीं आता है। इसका एक आसान तरीका हमने खोज निकाला है। हम बनाएंगे आपकी जन्म कुंडली। नौ ग्रह, सत्ताईस नक्षत्र, कुंडली के बारह भाव और बारह राशियों पर आधारित ज्योतिष वह ज्ञान है जो हमें भविष्य के बारे में तो जानकारी देता ही है। कई बार हम लोग ये गलती करते हैं कि बरसात में छाता हमें भीगने के बाद याद आता है। हम आपकी जन्म कुंडली के आधार पर बताते हैं कि आपकी कौन सी दशा अच्छी रहेगी और कौन सी बुरी, और क्या उसका उपाय किया जा सकता है। कई बार आपने देखा होगा कि आपके बच्चे वो सब्जेक्ट लेते हैं जिन सब्जेक्ट को लेने के बाद उसकी पढ़ाई करने के बाद वैसी जॉब नहीं मिलती है। तो क्या कारण है कि हमने कहीं गलत सब्जेक्ट का चयन तो नहीं कर लिया है? हमें नौकरी करनी होती है लेकिन हम बिजनेस करके घाटा खाते हैं। हमें बिजनेस करना होता है लेकिन हम नौकरी कर रहे होते हैं। हम शादी का मुहूर्त जाने बिना शादी कर लेते हैं, कुंडली का मिलान किए बिना शादी कर लेते हैं। ऐसे चंद तमाम प्रश्नों के जवाब हम देंगे आपकी जन्म कुंडली का निर्माण करके। आप वो सब कुछ इस जन्म कुंडली से जान पाएंगे जो आपके लिए जानना जरूरी है। जन्म कुंडली के निर्माण के लिए आप हमारे जोधपुर कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं और पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। भगवान श्री गणेश जी के आशीर्वाद के द्वारा बनती है जन्म कुंडली, जिससे हमारे जीवन में रिद्धि और सिद्धि आती है।